हेलो स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका Edu Future चैनल पे। आप देख रहे होंगे मैं फिर से आपके सामने तैयार हूँ Chemical Reaction और इक्वेशन को आगे बढ़ाने के लिए। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कुछ बैलेंसिंग के बारे में, बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन पर बात किया था मैं। अब मैं आगे बढ़ना बढ़ाने जा रहा हूँ टॉपिक को, और आज मैं बताने जा रहा हूँ कि बैलेंसिंग के अलावा वो कौन-कौन सा इंफॉर्मेशंस है जो आप रिएक्शन में दे सकते हो। साथ ही साथ आपको मैं यही ब-, ये भी बताना जा-, जाऊँगा कि आप कौन सा इंफॉर्मेशन किसी भी Chemical Reaction से आपको नहीं मिलेगा, और थोड़ा सा मैं Types Of Reaction पर भी बात करूँगा आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला जो टॉपिक हमारा है वो टॉपिक क्या है, how to make a chemical reaction more informative. How to make a chemical reaction more informative. किसी भी Chemical Reaction को आप ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेटिव कैसे बना सकते हो। अब देखो, सबसे पहले आप देख रहे होगे balance of, balance the chemical reaction. पहला काम तो हम लोग यही करेंगे, एक रिएक्शन को आपको ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बनाना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ेगा। तो ये इस चीज़ से ऑलरेडी आप वाकिफ़ हो। उसके बाद क्या है, we should write state of reactant and product. जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट है ना, उसका स्टेट लिखना बहुत ज़रूरी है। जब आप स्टेट लिखते हो ना तो इससे रिएक्शन ज़्यादा इंफॉर्मेटिव हो जाता है। जैसे मैंने यहाँ पे कुछ सिंबल दिया है, जैसे देखिए सॉलिड के लिए हम क्या लिखते हैं, एस लिखते हैं। लिक्विड अगर हमको लिखना है तो उसके आगे हम क्या लिखेंगे, एल लिखेंगे। अगर एक्वस स्टेट हमको बताना है तो आगे हम क्या लिखेंगे, एक्वस, एक्वो, एक्यू लिखेंगे। डाइल्यूट अगर है तो आगे में हम क्या लगाएंगे, उसके डी आई एल डाइल्यूट लगाएंगे। कंसनट्रेटेड है तो सी ओ एन सी लगाएंगे, कॉन्क। अगर गैस इवॉल्व कर रहा है तो देख रहे हैं अप एरो हम दे सकते हैं, या फिर हम उसके बगल में गैस जी लिख सकते हैं। आगे क्या है, प्रेसिपिटेट अगर है, प्रेसिपिटेट मैंने आपको बताया था ना, इनसॉल्युबल प्रोडक्ट, इनसॉल्युबल प्रोडक्ट मैंने आपको बताया था। तो अगर इनसॉल्युबल प्रोडक्ट आ रहा है तो या तो हम पीपीटी लिखेंगे या फिर हम बगल में डाउन एरो मारेंगे, डाउन एरो का, अ, सिंबल दे देंगे। अगर रिएक्शन एक्सोथर्मिक है तो आप देख रहे हैं प्लस डेल्टा, और अगर रिएक्शन इंडोथर्मिक है तो माइनस डेल्टा। इस तरह से हम लोग इसको रिप्रेजेंट करेंगे। इसको मैं जब भी एग्जाम्पल दूंगा ना तो उस एग्जाम्पल में इसको समझाने की और अच्छे ढंग से मैं कोशिश करूंगा। और क्या करना है हमको, तो आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, we should write the right condition of reaction in the form of temperature required, pressure required. हमको क्या करना पड़ेगा कि अगर मान लो टेम्परेचर और प्रेशर हमको देना है तो वो भी हम लिखते हैं। जैसे देखो यहाँ पर हमने एग्जांपल दिया है, जैसे देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन एक दूसरे से रिएक्ट कर रहा है। कितने एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पे? तो 340 एटीएम पे वो रिएक्ट कर रहा है। और प्रोडक्ट मेरा क्या बन रहा है? मिथाइल अल्कोहल। ये प्रोडक्ट मेरा क्या है? मिथाइल अल्कोहल, ये मेरा प्रोडक्ट है। तो मिथाइल अल्कोहल, देखिए यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो क्या है? ये गैसियस स्टेट में है। हाइड्रोजन भी मेरा क्या है? गैसियस स्टेट में। और कितना एटमॉस्फेयर पे ये रिएक्शन चल रहा है? Three three forty ATM पे। और प्रोडक्ट मेरा क्या बन रहा है? मिथाइल अल्कोहल। और इसका जो स्टेट है वो क्या है? लिक्विड है। तो देखिए यहाँ हमने रिप्रेजेंट किया है ना, ये जो हमने रिप्रेजेंटेशन दिया है वो क्या रिप्रेजेंटेशन है? ये रिप्रेजेंटेशन हमारा जो है वो ये बतलाता है कि रिएक्शन जो है वो मोर इंफॉर्मेटिव हो गया है। आगे क्या है? We should also indicate catalyst. अब ये कैटलिस्ट क्या चीज़ होता है? देखिए कैटलिस्ट एक्चुअली में those chemicals, catalyst कुछ स्पेशल केमिकल्स होता है which alter the rate of reaction. ये रेट ऑफ रिएक्शन को अल्टर करता है without participate, without participate into it. मतलब आप इसमें बिना पार्टिसिपेट लिए ये रेट ऑफ रिएक्शन को अल्टर कर देता है। मतलब अल्टर कहने का मतलब क्या होता है? या तो उसको बढ़ा भी सकता है या फिर घटा भी सकता है, उसी को हम लोग बोलते हैं कैटलिस्ट। तो कैटलिस्ट यही चीज़ होता है। अब देखिए मैंने नीचे कुछ एग्जाम्पल दिया है, जैसे देखो यहाँ पे क्या है, पोटासियम क्लोरेट, ये सॉलिड स्टेट में होता है और प्रोडक्ट में क्या आ गया, KCl और प्लस थ्री ओ टू, ये क्या है, गैसियस स्टेट में है, तो हम अप एरो दे देंगे यहाँ पे। और यहाँ पे ये जो एम एन ओ टू देख रहे हो ना, मैग्नीज डाइऑक्साइड, ये क्या है, कैटलिस्ट है, क्योंकि इस रिएक्शन में आप जितना भी M N O two use करोगे ना, वो रिएक्शन के बाद आपको वापस मिल जाएगा। तो ये रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं हुआ है, बस ये रेट ऑफ रिएक्शन को इन्हेंस कर दिया है, बढ़ा दिया है। उसी तरह नेक्स्ट एग्जांपल आप देख रहे होंगे, मैंने दिया है, ये बहुत अच्छा एग्जांपल माना जाता है हायर क्लासेस के लिए। क्या है ये, N two plus three H two. देखिए ये गैसियस स्टेट में है, गैसियस स्टेट में है और मेरा प्रोडक्ट भी गैसियस स्टेट में आया है, है ना। तो प्रोडक्ट क्या आया है, N S three gaseous state में आया है। और साथ में देखिए मैंने यहाँ दे दिया है, यहाँ पे हीट निकल रहा है, ये डेल एच कहने का मतलब क्या है, रिएक्शन एक्सोथर्मिक है। और ये कितना टेम्परेचर रिक्वायर करता है, तो देख रहे हैं 400 टू 450 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रिक्वायर करता है। और एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर, इस एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होना चाहिए, 150 टू 200 एटीएम। और ये जो कैटलिस्ट रिक्वायर करता है ये आयरन। तो <coughs> इस तरह से हम कह सकते हैं कि हमने इस रिएक्शन को ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बनाने का कोशिश किया। और देखिए जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो इसमें जो हीट, अमाउंट ऑफ हीट निकल रहा है उसका भी मैंने वैल्यू मैंने मैं लिख दिया है 92 किलो जूल पर मोल। ये एक मोल में 92 किलो जूल जो है एनर्जी रिलीज करता है। तो इस तरह से हम क्या देख रहे हैं कि हम रिएक्शन को ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बना रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए हम लोग अलग-अलग टाइप के सिंबल का, अलग-अलग टाइप के साइन का यूज़ कर रहे हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है। जब भी आप एग्ज़ाम में ऐसा कुछ आए ना रिएक्शन लिखने के लिए, तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है कि आप कोशिश करो कि रिएक्शन को ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बना करके रिप्रेजेंट करो। इससे क्या होगा, आपका जो एक अच्छा इंप्रेशन जाता है जो आपकी कॉपी को चेक कर रहे हैं। ओके, तो आगे हम लोग बात कर रहे हैं इसके बाद वो है क्या कि वो कौन-कौन सा इंफॉर्मेशन है जो हमें एक Chemical Reaction को लिखने के दौरान कभी नहीं मिलेगा। मतलब आप Chemical Reaction सिर्फ लिख दो ना तो इससे ये कुछ बातें हैं जो आपको पता कभी नहीं चलने जा रही है। जैसे देखिए पहला क्या है, मैंने लिखा है रेट ऑफ रिएक्शन, मतलब whether the reaction is fast और स्लो। आप कोई Chemical Reaction लिख देते हो इक्वेशन के टर्म में तो उस रिएक्शन को लिखने से ये नहीं पता चलने जा रहा है आपको कि ये रिएक्शन फास्ट है कि स्लो है। ओके, नेक्स्ट आप देख रहे हो smell of reactant and product. Smell का पता कैसे चलेगा? जब तक आप खुद रिएक्शन को नहीं कर पाओगे तब तक तो आपको नहीं पता चलेगा कि भाई मेरा जो रिएक्टेंट हमने लिया था उसका स्मेल क्या है, उसका ओडोर क्या है, ये तो आपको पता चलने जा नहीं रहा है। तो स्मेल ओडोर इसका पता नहीं चलेगा। आगे देखिए कलर ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का। जनरली जनरल वे में, कॉमन वे में आपको रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का कलर भी नहीं लिखा हुआ रहता है एक रिएक्शन में। हाँ, कहीं कहीं आप देखोगे, कहीं कहीं आप देखोगे कि अगर प्रेसिपिटेट मिलेगा ना तो प्रेसिपिटेट का कलर आपको मिल जाएगा, ये कहीं कहीं मिलेगा हमें। हालांकि प्रेसिपिटेट में ये कलर लिखना ज़रूरी हो जाता है क्योंकि इससे कहीं ना कहीं पता चलता है कि प्रेसिपिटेट का कलर क्या है। लेकिन ऐसे कॉमन रिएक्शन आप कहीं नहीं देखोगे कि रिएक्टेंट का कलर क्या है, प्रोडक्ट का कलर क्या है, ऐसा कुछ आपको सिंबलाइज किया हुआ रहेगा। आगे क्या है, amount of substance taken during the reaction. आपने कितना अमाउंट लेकर के रिएक्टेंट को रिएक्शन करवाया है एक रिएक्शन में, आपको ये भी नहीं मिलने जा रहा है, क्योंकि अगर पांच अलग-अलग लोग उसी सैंपल को लेकर के अलग-अलग रिएक्शन करवा रहे हैं तो कोई ज़रूरी नहीं कि पांचों आदमी एक ही अमाउंट ऑफ सैंपल को ले। हर का अमाउंट अलग हो सकता है, कोई पाँच ग्राम लेगा तो कोई एक ग्राम लेगा तो कोई दो ग्राम लेगा, कुछ ऐसा चलता है। तो एक Chemical Reaction को जब आप रिप्रेजेंट करते हो तो आपको ये भी नहीं पता चलता है कि हमने कितना अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट या कितना अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट हमको ऑब्टेंड हुआ है।
अब आगे आपको मैं बताने जा रहा हूँ वो है Types Of Chemical Reaction. ये इस चैप्टर का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है। अब देखो Types Of Chemical Reaction में सबसे पहला Chemical Reaction मैं आपको बताने जा रहा हूँ कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होता है, देखिए मैं लिख रहा हूँ when two और more than two reactants combine to give single product. यही चीज इस रिएक्शन को इंपॉर्टेंट बनाती है कि रिएक्टेंट की संख्या दो या दो से ज़्यादा होगी, जबकि प्रोडक्ट मेरा क्या होगा, सिंगल होगा, ठीक ना। तो ऐसे ही रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं केमिकल कॉम्बिनेशन। और मैंने कुछ एग्जांपल दिया, ये एक्टिविटी आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि आपको क्या करना है, कैल्शियम ऑक्साइड लेना है। कैल्शियम ऑक्साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं क्विक लाइम। आपको क्विक लाइम लेना है और क्विक लाइम में थोड़ा सा आपको क्या कर देना है, वाटर ऐड करना है स्लोली, और वाटर ऐड करने के बाद आपको इसका रिजल्ट देखना है। अब देखिए इस रिएक्शन को अगर मैं लिखता हूँ, देखिए नीचे लिखा हुआ है reaction, C A O solid state में लेंगे, H two O liquid state में, और हमारा प्रोडक्ट क्या बनेगा, सी ए ओ एच का होल टू, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग स्लेक लाइम बोलते हैं। ये या तो एक्वस स्टेट में आएगा, जैसे आप देखिए स्लेक लाइम के बारे में मैं थोड़ा बता दूं, जब आप कंटेनर में रिएक्शन करवाओगे ना तो आप देखोगे यहाँ पे वाटर रहेगा और नीचे में आपको थोड़ा सा सॉलिडिफाइड स्टेट में मिलेगा ये। तो ऊपर जो वाटर है इस वाटर को हम लोग क्या बोलेंगे, तो इसको हम लोग बोलते हैं लाइम वाटर। ये soluble form of slaked lime है और नीचे जो है वो solid form of slaked lime है। ये क्या है भाई, तो यही मेरा स्लेक लाइम है, ये मेरा स्लेक लाइम है। दोनों में थोड़ा अंतर है, ध्यान दीजिएगा। लाइम वाटर जो है उसका भी फॉर्मूला यही होता है, सी ए ओ एच का होल टू ही, और इसका भी फॉर्मूला वही है, लेकिन ये क्या है, सॉल्युबल स्टेट में है और ये क्या है, इनसॉल्युबल फॉर्म है, क्योंकि स्लेक लाइम 100% वाटर में सॉल्युबल नहीं होता है। ओके, तो हम रिजल्ट क्या मिलेगा हमको, इसमें क्या रिजल्ट मिलने जा रहा है, तो देखिए तो यहाँ पे कलर चेंज हुआ है ना, कलर चेंज हुआ है ना, पहला तो मेरा ये हुआ। दूसरा चीज़ क्या हुआ है, तो आप देखिएगा जब आप, आ, जब आप इस कंटेनर को टच करोगे ना तो आप देखोगे ये हीट हो जाता है, हीट हो जाता है तो इससे क्या पता चलता है कि इसका मतलब ये रिएक्शन कैसा है, एक्सोथर्मिक है, मतलब चेंज ऑफ टेम्परेचर भी हुआ है, कलर भी चेंज हुआ है और चेंज ऑफ टेम्परेचर भी हुआ है, है ना। नेक्स्ट रिएक्शन मैं आपको बता रहा हूँ वो क्या है, कार्बन प्लस ऑक्सीजन, प्रोडक्ट मेरा आ रहा है कार्बन डाइऑक्साइड प्लस हीट। तो देखिए कार्बन क्या है, सॉलिड स्टेट में ले रहे हैं, ऑक्सीजन गैसियस स्टेट में है, कार्बन डाइऑक्साइड गैसियस स्टेट में होता है और हीट निकल रहा है, इसका मतलब ये भी रिएक्शन क्या है, एक्सोथर्मिक है।
एक्सोथर्मिक रिएक्शन है क्योंकि प्रोडक्ट के साथ मेरा हीट भी निकल रहा है। नीचे आप देख रहे होंगे इस रिएक्शन से भी आपको आप परिचित होंगे। आपको बताया गया है कि मैग्नीशियम का रिबन ऑक्सीजन में जलाते हैं तो प्रोडक्ट मेरा क्या निकलता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड, और साथ में हीट भी निकलता है, डैजलिंग फ्लेम के साथ जलता है ये। और इसका कलर कैसा है, इसका कलर है वाइट। इसका मतलब क्या, जबकि ये क्या होता है, सिल्वरी साइनी होता है। तो देखिए, तो आप समझ रहे होंगे बात को कि इसमें क्या हो रहा है कि स्टेट तो बदल ही रहा है, साथ में क्या बदल रहा है हमारा, तो कलर बदल रहा है, टेम्परेचर चेंज कर रहा है। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये सब देख रहे हो, देख रहे हो रिएक्टेंट जो है वो क्या है, more than two, more than one है, जबकि प्रोडक्ट हमारा क्या है, एक ही है। इसका मतलब क्या है, ये सारे के सारे रिएक्शन जो है वो क्या है, केमिकल कॉम्बिनेशन है। जब भी आपको ऐसा कोई रिएक्शन मिलता है जिसमें रिएक्टेंट की संख्या ज़्यादा हो और प्रोडक्ट की संख्या सिर्फ एक हो, इसका मतलब वो क्या है, केमिकल कॉम्बिनेशन है। अब इसी केमिकल कॉम्बिनेशन में कुछ बातें और ध्यान देने की बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे देखिए यहाँ पे वाटर का एडिशन हो रहा है ना, तो अगर केमिकल कॉम्बिनेशन में वाटर ऐड करता है तो इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रेशन। इसको क्या बोलते हैं, हाइड्रेशन। अगर ऑक्सीजन ऐड कर रहा है तो ऐसे कंडीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन। ये कंडीशन क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन। अगर कार्बन डाइऑक्साइड ऐड करता तो क्या बोलते, कार्बोक्सिलेशन। जैसे मैं एग्जांपल देखिएगा, जैसे मैं एक एग्जांपल देखिए यहाँ दे रहा हूँ। अगर मान लीजिए सी ए ओ है और प्लस यहाँ पे हम कर दे सी ओ टू और प्रोडक्ट मेरा क्या बन रहा है, सी ए सी ओ थ्री। तो इस रिएक्शन को देख रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड ऐड कर रहा है तो क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, कार्बोक्सिलेशन। इस प्रोसेस को हम लोग बोलेंगे कार्बोक्सिलेशन। अगर हाइड्रोजन ऐड कर रहा हो, जैसे देखिए सी टू एच फोर है और इसमें अगर हम हाइड्रोजन जोड़ देते हैं तो क्या बनता है, सी टू एच सिक्स। देखिए हाइड्रोजन का एडिशन है तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, हाइड्रोजिनेशन। हाइड्रोजिनेशन। तो ये सारे केमिकल कॉम्बिनेशन ही हैं। अब देखिए on the basis of energy की बात मैं कर रहा हूँ, तो एनर्जी के हिसाब से दो टाइप का रिएक्शन है, एक है एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एक देखिए इसके नीचे लिखा हुआ है एंडोथर्मिक रिएक्शन। तो पहले हम लोग समझ रहे हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या होता है, chemical reaction in which heat और energy is produced along with product. Product के साथ हीट भी निकले या फिर कोई एनर्जी निकले, तो ऐसे कंडीशन को हम लोग बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक्सो मतलब क्या होता है, आउट।
अब देखो यहाँ पे मैंने रिएक्शन को एक मैंने बताया है, जैसे देखिए यहाँ पे फिर से वही रिएक्शन मैं ले रहा हूँ, two M G plus O two, और प्रोडक्ट में क्या आ रहा है, टू एम जी ओ और हीट निकल रहा है, तो ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। उसी तरह से मैंने बताया था क्विक लाइम को वाटर ऐड किया तो स्लेग लाइम बना प्लस क्या निकला, हीट निकला, तो क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। अगर कोई भी कंबशन करवाते हो, जैसे मान लो सी एच फोर है, इसको ओ टू से रिएक्ट करवा देते हैं, एयर से के प्रेजेंस में हीट करवाते हैं, तो प्रोडक्ट मेरा क्या बनेगा, C O two plus H two O. देखिए ये कंबशन रिएक्शन है, कंबशन रिएक्शन जो होगा वो क्या होगा, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा, हीट निकलेगा। आपने रेस्पिरेशन का नाम सुना होगा, रेस्पिरेशन में क्या एनर्जी निकलता है ना, एनर्जी निकलता है किस फॉर्म में, एटीपी के फॉर्म में। इसका मतलब क्या है, ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो कोई भी रिएक्शन जिसमें हमको एनर्जी ऑब्टेंड हो रहा है, वो सारे के सारे रिएक्शन हम क्या कहेंगे, वो सारे के सारे रिएक्शन एक्सोथर्मिक रिएक्शन के अंदर आएंगे। नेक्स्ट रिएक्शन हम लोग देखने जा रहे हैं इंडोथर्मिक रिएक्शन। देखिए क्या लिखा हुआ है, the chemical reaction in which heat और energy is required during reaction. Reaction के दौरान हमको हीट या एनर्जी रिक्वायर्ड होता है, इसमें एनर्जी लॉस नहीं होता, इसमें एनर्जी जो होगा ना वो चाहिए। ओके, तो देखिए कुछ एग्जांपल मैंने दिया है, जैसे बैरियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम क्लोराइड, BaOH का होल टू और N H four C L को जब आप रिएक्ट करवाओगे ना तो प्रोडक्ट मिलेगा आपको BaCl2 और N H four O H, कुछ ये प्रोडक्ट आपको मिलने जा रहा है। तो जब ये प्रोडक्ट निकलेगा ना तो आप साथ में देखोगे हीट जो होगा इसमें लॉस होगा, मतलब आगे, आ, उसके जो कंटेनर आपका जो होगा ना वो ठंडा हो जाएगा। उसी तरह से आप देखिए अमोनियम क्लोराइड और वाटर का, एन एच फोर सी एल को अगर आप वाटर में घुलाते हो तब भी आप देखोगे कि क्या हो जाएगा, सराउंडिंग्स जो उसका होगा ना, सराउंडिंग जो होगा ना वो क्या हो जाएगा, कूल हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। उसी तरह से देखिए पोटासियम क्लोराइड को आप एक कंटेनर ले लो और उस कंटेनर में वाटर ले लो और इसमें के सी एल डालो, आप देखिएगा इस कंटेनर के आउटर एरिया जो होगा वो ठंडा हो जाएगा। नेक्स्ट आप देख रहे होगे फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस क्या है भाई, तो फोटोसिंथेसिस में भी आप देख रहे होंगे सनलाइट यूज होता है ना, सनलाइट यूज होता है ना, और सनलाइट क्या है, एनर्जी है ना, तो एनर्जी का यूजिंग चल रहा है, इसका मतलब क्या है, रिएक्शन एंडोथर्मिक है। कोई भी रिएक्शन जिसमें एनर्जी अगर यूज हो रहा है तो एंडोथर्मिक है। ओके, अब नेक्स्ट हम लोग देखने जा रहे हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अगला जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होता है, अभी हमने पढ़ा ना केमिकल कॉम्बिनेशन, उसका जस्ट उल्टा है। देखिए इसमें क्या है, single reactant gives two और मोर देन टू प्रोडक्ट। एक रिएक्टेंट दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट देता है। जैसे मैं यहीं पे एक एग्जांपल दे रहा हूँ, N A two C O three, okay, और, अ, को अगर हम एच टू ओ से रिएक्ट करवाते हैं तो प्रोडक्ट मेरा क्या बनता है भाई, N A H C O three, H two O plus C O two, एक और मैं दे देता हूँ। तो प्रोडक्ट मेरा क्या बनता है, N A H C O three, okay, two N A H C O three. मैं बैलेंस कर देता हूँ। ये रिएक्शन हम उल्टा भी लिख सकते हैं, जैसे देखिए N A H C O three है ना, आप इसको हीट करो तो प्रोडक्ट क्या मिलेगा, N A two C O three plus H two O plus C O two. अब देखो तो ऊपर वाला जो रिएक्शन मेरा देख रहे हो वो क्या है, ये एडिशन रिएक्शन है ना, sodium carbonate plus water plus carbon dioxide एक दूसरे से रिएक्ट किया और क्या बनाया, सोडियम बाइकार्बोनेट। और यहाँ पे क्या हो रहा है, सोडियम बाइकार्बोनेट को हमने हीट किया, प्रोडक्ट मेरा क्या आ रहा है, N A two C O three plus H two O plus C O two. तो इस रिएक्शन को देखने से हमको क्या पता चल रहा है, इस दोनों रिएक्शन को देखने से हमको ये पता चल रहा है कि केमिकल कॉम्बिनेशन जो होता है ना वो डिकम्पोजिशन रिएक्शन का अपोजिट होता है। कभी-कभी आपके पास ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा कि with the help of reaction how you can say that कि केमिकल कॉम्बिनेशन जो होता है वो इसका अपोजिट होता है। तो आप ये रिएक्शन याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अब देखिए कुछ और एग्जाम्पल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ये सब एन सी ई आर टी से मैंने उठाया है आपको। अब देखिए पहला रिएक्शन जो आप देख रहे हो उसमें क्या है, फेरस सल्फेट, इसका कलर ग्रीन होता है, ग्रीनिश कलर है ये, ओके। तो फेरस सल्फेट जो है जब आप इसको हीट करते हो, एक्चुअली में इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रीन विट्रॉल को लेते हैं, F E S O four और seven H two O, okay. इसको क्या बोलते हैं, ग्रीन विट्रॉल, ठीक ना। तो ग्रीन विट्रॉल को जब आप हीट कीजिएगा तो सबसे पहले तो इसका वाटर हट जाएगा, उसके बाद देखिए ये क्या होगा, टूटेगा किसमें, तो फेरिक है ना, फेरिक ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड। और ये दोनों जो आप देख रहे हो ना, ये गैसियस स्टेट में और ये सफोकेटेड स्मेल देता है, ये ध्यान रखना है। ये क्या देगा, सफोकेटेड स्मेल, ओके। तो ये कैसा रिएक्शन है देखिए, तो हीट के वजह से टूट रहा है। उसी तरह से नेक्स्ट रिएक्शन आप देखो तो मैंने क्या दिया है, C A C O three, calcium carbonate को हमने हीट किया, प्रोडक्ट मेरा क्या निकला है, calcium oxide plus carbon dioxide plus heat. Next आप रिएक्शन देखो, P B N O three, इसका कलर कैसा होता है, तो ये जनरली कलरलेस है, वाइट कलर हम कह सकते हैं इसको, और प्रोडक्ट मेरा क्या आएगा, रेड कलर का आएगा ये। और ये जो आप देख रहे हो ना एन ओ टू, ये ब्राउन कलर का गैस होता है, ये ब्राउनिश गैस है, ये इसका कलर कैसा होता है, ब्राउनिश होता है। तो आप देख रहे हो लीड नाइट्रेट को हमने हीट किया तो मेरा क्या निकला, red lead oxide plus nitrogen dioxide plus oxygen. ये तीनों reaction F E S O four, C A C O three, P B N O three, ये तीनों रिएक्शन में हम क्या देख रहे हैं कि हमको डिकम्पोजिशन के लिए हीट की ज़रूरत है। तो ऐसे डिकम्पोजिशन को मैं एक नाम देना चाहूँगा, इसको हम लोग बोलते हैं थर्मल डिकम्पोजिशन। क्या बोलते हैं? थर्मल डिकम्पोजिशन, क्योंकि ये, ये रिएक्शन किसकी वजह से हो रहा है? हीट की वजह से हो रहा है, तो थर्मल डिकम्पोजिशन। ओके, नेक्स्ट देखिए, सनलाइट के प्रेजेंस में टूट रहा है। क्या टूट रहा है भाई? तो A G C L, A G C L का आप सॉल्ट ले लो और उसको एक पेट्री डिश में रख करके सनलाइट में छोड़ो उसको, तो आप देखोगे उसका कलर जो होगा ना वो चेंज कर जाएगा। वाइट से ये ग्रेइश और येलोइश ग्रीन टाइप का कलर, दोनों को मिक्स कलर आ जाएगा, डार्क कलर का हो जाएगा ये। उसी तरह से आप देखिए A G B R whitish colour का होता है, सनलाइट के प्रेजेंस में ये ग्रेइश और ब्राउनिश रेड हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं, अच्छा ये रिएक्शन जो है ना वो रिवर्सेबल भी है, ये ध्यान रखना है, रिएक्शन रिवर्सेबल है। जैसे ही आप इसको फिर से वापस लेके आओगे ना शेडेड एरिया में, तो आप देखोगे फिर से ये ए जी बी आर हो जाएगा और ए जी सी एल में कन्वर्ट कर जाएगा। तो, तो ए जी सी एल और ए जी बी आर जो है ये वाइटिश कलर का होता है और यहाँ पे देख रहे हो ग्रेइश और येलोइश और ग्रेइश और ब्राउनिश हो जाता है। आप एक चीज़ ध्यान रखना, ये दोनों रिएक्शन का यूज जो होता है ना, खासकर नीचे वाला जो रिएक्शन दे, देख रहे हो, इसका यूज आपको ब्लैक एंड वाइट फोटो, फोटोग्राफी में किया जाता है। Black and white photography, black and white photography में इसका यूज़ किया जाता है। और ये देख रहे हो सनलाइट के प्रेजेंस में टूट रहा है ना, इसका मतलब ये कैसा रिएक्शन है, इसका मतलब ये कैसा रिएक्शन है, तो फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन है। इसको हम लोग क्या लिखेंगे, फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन। हम लोग कुछ इसका नाम ये देते हैं, फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन। तो पहला वाला मेरा क्या था, थर्मल डिकम्पोजिशन, और दूसरा वाला मेरा क्या है, फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन। एक और रिएक्शन मैं बताना आपको चाहूँगा, और वो हमारा क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन या इलेक्ट्रिकल डिकम्पोजिशन। देखिएगा एक एक्टिविटी आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, मैंने वही बनाने का कोशिश किया है यहाँ पे। मुझे आशा है कि आप इससे समझने की समझ जाएंगे। तो देखिए एक प्लास्टिक मग ले लिया गया है और इसमें क्या ले लिया गया, वाटर ले लिया गया है, थोड़ा सा वाटर, और वाटर के साथ क्या लिया गया है, सॉल्ट, थोड़ा बहुत सॉल्ट, एसिड और बेस। ऐसा क्यों ज़रूरी है? एक्चुअली में वाटर is poor conductor, ये पुअर कंडक्टर होता है, है ना। तो water is a poor conductor, so by adding salt, acid और base we can increase its conductivity, है ना, हम लोग इसके कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए ऐसा किया है। ओके, तो आप देखिए यहाँ पे एनोड और कैथोड हमने ले लिया, एनोड और कैथोड देख रहे हैं, पॉजिटिव पोल से जुड़ा हुआ है, नेगेटिव पोल से जुड़ा हुआ है। जब आप ऐसा करते हो तो ये एच टू ओ जो होता है ना, इसका इलेक्ट्रिकल डिकम्पोजिशन होता है किसमें, तो H two plus O two में, कुछ ऐसा डिकम्पोजिशन है। अब एच टू देखिए कहाँ जमा हो रहा है, तो ये जमा हो रहा है किस पे, कैथोड पे, और ओ टू मेरा कहाँ जमा हो रहा है, ये हो रहा है एनोड पे। कैथोड और एनोड पे ये अलग-अलग आपको जमा होता है। अब ये जो आप देख रहे हो कैथोड और एनोड पे जमा होता है, अगर आप इसका रेशियो देखोगे तो देखिए फिगर में बनाया हुआ ऑक्सीजन का अमाउंट क्या है, ऑलमोस्ट आधा है एज कंपेयर टू हाइड्रोजन। ऐसा क्यों है? तो आप देखिए ऑक्सीजन जो आप यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो हमारा मिल रहा है ना, तो मैंने क्या बताया कि ऑक्सीजन का अमाउंट जो है वो हाफ है एज कंपेयर टू, अगर ये टू टाइम्स है तो ये क्या है, ये वन टाइम्स है। कुछ ऐसा रेशियो में आपको वॉल्यूम मिलेगा इसका। ऐसा क्यों है? बहुत आसान सा जवाब है इसका कि भाई वन मोल या एक मॉलिक्यूल वाटर के अंदर हाइड्रोजन जो होता है वो कितना है, दो मोल, और ऑक्सीजन कितना है, एक मोल। तो इसका यही वजह भी है, है ना, कि वाटर के कंस्टिट्यूएंट में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशियो जो है ना वो टू इस टू वन का है, इसीलिए प्रोडक्ट भी हमको टू इस टू वन ही मिल रहा है। तो इस तरह से हमने, हम लोगों ने क्या देखा, इलेक्ट्रिकल डिकम्पोजिशन ऑफ वाटर, और ये था मेरा क्या, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अच्छा एक बात मैं और यहाँ बता दूँ कि चूंकि इसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज हो रहा है ना, तो ये भी क्या है, एक इंडोथर्मिक रिएक्शन है। ध्यान दीजिएगा इसको, ये एक कैसा रिएक्शन है, इंडोथर्मिक रिएक्शन है। क्यों इंडोथर्मिक है? क्योंकि इसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज हो रहा है, है ना। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा दो टाइप का रिएक्शन, एक था केमिकल कॉम्बिनेशन और एक था क्या, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो आपको बुक के थ्रू जाना है, एनसीईआरटी को आप रीड कीजिए और उसमें भी आप समझने का कोशिश कीजिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो आपको, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में इसको ज़रूर पुटअप कीजिए, हम लोग आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।